अभी तक हमने धान के बीजुपचार एवं नरसरी बेट तैयारी का वीडियो देखा एवं समझा अब हम इस स्रिंखला की एक और महत्पुन वीडियो को देखेंगे एवं समझेंगे जो की खेट की तैयारी एवं धान की रुपाई के बारे में है नरसरी बेट से बिछड़ा निकालने से पहले हमें कुछ महत्वपुन बातों पर ध्यान देना सरूरी है हाँ आप सही समझें हम खेट की तैयारी के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें दो जुताई बहुत ही जरूरी है इतना ही नहीं जुताई के साथ साथ इसमें केच्वा खाद भी डालना अतियावशक है अब आप सोच रहे होंगे केच्वा खाद कितना तो ध्यान दे एक कठे खेत में 20-25 किलो केच्वा खाद को अच्छी तरीके से मिलाना जरूरी है एवं मिट्टी को बराबर कर ले इससे हमारी मिट्टी उपचाओ एवं भुरबुरी हो जाएगी अब हमने खेत की जुताई तो करी लिये और केच्वा खाद भी मिला लिया हमारा खेत अब रुपाई के लिए पूरी तरीके से तयार है चलिए अब हम बिछडे के बारे म बात करते हैं क्या आपने सोचा है कितनी दुनों का बिछड़ा हमें खेत में लगाना चाहिए जी हां हम बिछडे के उम्र के बारे में बात कर रहे हैं जब बिछडे के दो पत्ते निकल आएं ध्यान दे दो पत्ते जो की आठ से दस दिनों में आ जाते हैं तब आप समझ जाएं कि ये सही समय है बिछडे को खेत में लगाने का अब आप सोचेंगे इतने कम उम्र के बिछडे कैसे लगेंगे तो आपको ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि कम दिनों के बिछडे आज सानी से लग जाते हैं एवं कलिया भी ज्यादा निकलती है तो उपज को बढ़ना ही है और हाँ एक बात तो बोलना हम भूली गएं बिछडे को लाइन से लगाएं एवं बिछडे से बिछडे की दूरी 10 इंच रखें इससे पौधो और जडो को बराबर फैलने का जगा मिलेगा तो पैदवार भी अच्छी होगी और हाँ इससे आप को खड़ पतवार निकालने में भी आसानी होगी तो याद रहा ना आप लोगों को जो हमने बताया कुछ भूल गएं तो कोई बात नहीं अब हम इस बात को फिर से पढ़ लेते हैं पहली बात खेत की जुताई कम से कम दो बार होनी ज़रूरी है एक कठा खेत में 20 से 25 केजी केचवा खाद मिलाना ज़रूरी है नरसरे बेट से उखाड़े गए बिच्ड़े दो पत्ते वाले ही होने चाहिए जो की 8 से 12 दिनों के हो बिच्ड़े से बिच्ड़े की दूरी 10 इंच ज़रूरी है